अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके साथ masala chai recipe share करने जा रही हूँ, जो कि एक थ्रोट रेमेडी भी है। अब जैसे कि सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, शुरुआत में उतना ध्यान हम नहीं रखते हैं तो अक्सर सभी को सर्दी जुकाम हो जाता है और सर्दी होने पर सबसे पहले हमारा गला ख़राब होता है, गले में दर्द होने लगता है, तो उसके लिए masala chai बहुत अच्छी होती है, आप ये बनाकर पी सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और वैसे भी चाय तो हम पीना वैसे ही पसंद करते ही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से इसको बनाएंगे। तो इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो ये छोटा टुकड़ा लिया है मैंने यहाँ पर दालचीनी, दो लिया है लौंग, चार लिया है मैंने यहाँ पर काली मिर्च, दो लिया है हरी इलायची और ये वन फोर टी स्पून मैंने लिया है यहाँ पर सौंफ और ये जायफल लिया है, इसमें से मैं छोटा सा टुकड़ा यूज़ करूँगी तोड़कर। और ये लिया है मैंने पाँच से छः पत्ते लिए हैं मैंने तुलसी के, ये भी आप इसमें डाल सकते हैं क्योंकि ये भी बहुत अच्छी होती है सर्दी जुकाम के लिए। और ये लिया है मैंने केसर, इसमें से मैं छः से सात धागा डाल दूँगी। तो ये मैंने जायफल को तोड़ लिया, बस इतना सा ही लिया है मैंने। और ये छोटा टुकड़ा लिया है मैंने अदरक। तो अभी चाय बनाने के लिए यहाँ पर मैंने हैवी बॉटम एक बेसल रख दिया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी वन एंड हाफ़ कप इसमें मैं डालूँगी दूध और हाफ़ कप मैं डालूँगी पानी। मैं दो कप बना रही हूँ। अभी जो हमने मसाले लिए थे उनको मैंने अच्छे से कूट कर तैयार कर लिया इस तरीके से। मैं दो कप बना रही हूँ, अगर आप कम ज़्यादा बना रहे तो उस हिसाब से आप मसाला एडजस्ट कर सकते हैं। अभी दूध हमारे यहाँ पर बॉईल हो गया है, तो जो मसाले हमने बनाकर तैयार किए थे वो हम इसमें सभी डाल देंगे और इनको एक से दो मिनट के लिए अभी हम बॉईल होने देंगे इसी तरीके से। अब यहाँ पर मैं इसमें डालूँगी चाय पत्ती। तो मैं यहाँ पर दो छोटे चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए तो आप थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं और कम चाहिए तो थोड़ी कम डाल सकते हैं। तो अब हम इसको बॉईल करेंगे इसी तरीके से। एक बॉईल हम हाई फ्लेम पर लाएंगे, उसके बाद हम गैस को सिमर पर रखेंगे। अब हम इसको धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे ताकि जो भी हमने इसमें मसाले डाले उनका अच्छे से इसमें फ्लेवर आ जाए। चाय को मैंने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी चीनी। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच चीनी डाल रही हूँ इसमें। और अब हम इसको दो मिनट के लिए और पका लेंगे। आप यहाँ पर चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं क्योंकि वो इससे भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो चाय यहाँ पर हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं।
तो लीजिए, ये masala chai यहाँ पर बनकर हमारी तैयार हो गई है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching my video.